मन के हारे हार है, मन के जीते जीत इसलिए जीवन में कितने ही संघर्षों का सामना क्यों करना पड़े मन को कभी मत हारने दीजे सुप्रभात नमस्कार मैं हूँ प्रीती सिंग आए शुरुवात करते हैं वोके गतिविदियों के साथ केंद्रिय वित्मंत्री निर्मला सीता रमन ने एंडिये सरकार के तीसरे कारेकाल का पहला बजट किया पेश बजट में मध्यमवर को कर राहत रोजगार छोटे उद्योगों को बढ़ावा देने पर जोर अगले पात साल में रोजगार स्रजन से जुड़ी योजनाव के लिए दो लाख करोर रुपे केंद्रिय बजट पर लोगसभा और राज्यसभा में आज से शुरू होगी चर्चा बहस के बाद दोनों सद्नों में वित्तमंत्री देंगी जवाब बजट 2024-25 में मिला बिहार और अंद्रप्रदेश को खास तोफ़ा अंद्रप्रदेश को 15,000 करोड रुपे की विशेश वित्तिय साहता बिहार को वेबिनने सडख पर योजनाव के लिए मिले 26,000 करोड रुपे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बजट को बताया देश के गाओं घरीब और किसानों को समरिद्धी के रास्ते पर ले जाने वाला नीट यूजी परिक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट में बड़ा फैसला कहा परिक्षा में कोई प्रनालिगत उलंगन नहीं इसलिए दोबारा नहीं होगी परिक्षा शिक्षा मंतरी धन्मेन प्रधान ने कहा सत्य की जीत है आई सबसे पहले निज़र डालते हैं दोनों सद्दों में आज के कामकाज पर और देखते हैं कि संसत के बजट सत्र की दोरान आज क्या कुछ होना है और सबसे पहले बात लोग सभा की प्रश्नकाल की दोरान सदस्य विभिन मंतराले से जुड़े आज प्रश्न पूछेंगे जिसका उत्तर संबंदित मंतराले की ओर से दिया जाएगा इसके अलावा विभिन मंतराले से जुड़े पत्र सभापटल पर रखे जाएंगे साथी कारे मंतरना समिती का प्रतिवेदन भी पेश किया जाएगा इसके अलावा लोक लेखा समिती 2023-24 के प्रतिवेदन सभापटल पर रखे जाएंगे साथी मंत्री अपना वक्ता विभी देंगे नियम 387 के अंतरगत और विलंबनी ये लोक महत्व के मामले उठाए जाएंगे 2024-25 के लिए किंद्रे बजट पर सामान नय चर्चा आज से शुरू होगी 2024-25 के लिए जम्मू कश्मी संग राजिक शेतर के बजट पर भी आज सामान नय चर्चा होनी है इसके अलावा जम्मू कश्मी संग राजिक शेतर के अनुदानों की मांगों पर सामान न चर्चा और मतदान भी होगा और आये देखते हैं राजी सभा में आज जुक्या कुछ रहेगा खास एक नजर राजी सभा के काम काउच पर विबिन मंत्रालेों से जुड़ी पत्र आज उच्छ सदन के पटल पर रखे जाएंगे लोकलेखा समिती के प्रतिवेदन सभा पटल पर रखे जाएंगे अन्य पिछले वर्गों के कल्यार संबंदी समिती के लिए निर्वाचन का प्रस्ताव भी रखा जाएगा अनुसूचित जातियों, जन जातियों के कल्नियार संबंदी समिती के लिए नाम निर्देशन के प्रस्ताव रखे जाएंगे उच्छ सदन में भी आज विबिन मंत्राले से जुड़े प्रश्न पूचे जाएंगे जिसका उत्तर संबंदित मंत्राले की उर से दिया जाएगा वर्ष 2024-25 के लिए केंद्रिय बजट पर सामाने चर्चा उच्छ सदन में भी होनी है 2024-25 के लिए जम्मू कश्मी संग राजिक्षेत्र के बजट पर सामाने चर्चा होगी केंद्रे वितमंत्रे निर्मला सीतारमन ने अंडिये सरकार की तीसरे कारेकाल का पहला बजट पेश किया बजट के माध्यम बजट से मध्यमवर्क को कर्मे रहा दी गई है रोजगार छोटे उद्योगों को बढ़ावा देने पर जोड दिया गया है वितमंत्रे निर्मला सीतारमन ने मंगलवार को पेश आम बजट में आयकर के मोर्चे पर कुछ बदलावों की घोशना करते हुए मध्यमवर्क और नौकरी पेशा लोगों को रहा दी है साथी अगले पांच साल में रोजगार स्विजन से जुड़ी योजनाओं के लिए दो लाख करोड रुपे के व्याए और नए गड़बंधन सहयोगियों के राज्यों के लिए अधिक राशी का प्रावधान किया गया है इस बजट में ग्रामीड विकास के लिए दो दशमलव छे छे लाख करोड रुपे का प्रावधान किया गया है और आर्थिक वृद्धी को बढ़ावा देने के लिए बुन्यादी धाचा परियोजनाओं के लिए ग्यारा दशमलव एक एक लाख करोड रुपे रखे गये हैं प्रामीड टुपे लिए कि लड़ाचा है The people of India have reposed their faith in the garment led by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi and re-elected it for a historic third term under its leadership. We are grateful for their support, faith and trust in our policies. We are determined to ensure that all Indians, regardless of religion, caste, gender and age, make substantial progress in realizing their life goals and aspirations. अभी भी कम और स्थिर है और चार प्रतिश्यत के लक्षी की ओर बढ़ रही है। वरतमान में मुद्रस पीती 3.1 प्रतिश्यत है। अंक रेछिस, टोपी पらशीत के इसलना थे खूंधनि है। और सुनका नहीं प्रतिश्यत के अतमक्षा झांत थे जो एने ईये अएड कोशिंगा जातिर हैं की ढूंदूब घाल, इसाजसे फे थाल播क्षा अने एहार्विजुटंट्ट। पूंधन मुद्रसा थांत इसुट food and non-fuel currently is 3.1 percent steps are being taken to ensure supplies of perishable goods reach markets adequately वित्मंत्री ने कहा कि साल के बजट में नौ प्रात्मिक फित्रु पर ध्यान की इंद्रित किया जा रहा है उन्होंने कहा कि आगामी बजट को इनके आधार पर ही तैयार किया जाएगा देख Euan-र-देख Geala This budget envisages sustained efforts on the following nine priorities for generating ample opportunities for all Number one, productivity and resilience in agriculture Number two, employment and skilling Number three, inclusive human resource development and social justice four, manufacturing and services, five, urban development, six, energy security, seven, infrastructure, eight, innovation, research and development, and nine, next generation reforms. our journey towards the goal of Vikasid Bharat. Priority one. Productivity and resilience in agriculture. Transforming agricultural research. Our government will undertake a comprehensive review of the agricultural research set up to bring the focus on raising productivity and developing climate resilient varieties. funding will be provided in challenge mode, including to the private sector. Domain experts, both from the government and outside, will oversee the conduct of such research. release of new varieties. New 109 high yielding and climate resilient varieties of 32 field and horticultural crops will be released for cultivation by farmers. इस बजजट में किसानों और फार्मिंग को लेकर कई खास घोशना की गई हैं. सरकार का नाच्रल फार्मिंग पर विशीश फोकस है. Natural farming. In the next two years, one crore farmers across the country will be initiated into natural farming, supported by certification and branding. Implementation will be through scientific institutions and willing gram panchayats. वितमंत्री ने कहा कि हमें चार प्रमुक वर्गो पर ध्यान के इंद्रत करने के आवशक्ता है. गरीब, महिला, युवा और अन्नदाता. अन्नदाताओं के लिए उच्छ न्यूनितम समर्थन मुल्ले की घोशना की गई है. रही कोईदो, कारीब, युवा, और अन्नदाताओं के विएच्छ न्यूनितम सम्हिला काष्छ तुम्हन लिए पर evangelize है. अन्न आदाताओं के इंदोत्य का मैं। अजूनितम मुल्ले की अन्नदाता है. प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना को बढ़ाये गया है जिससे असी करोड लोगों को लाब होगा प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना वस एक्स्टेंड़ फॉर फाइव यह बेनिफिटिंग मोर दन 80 क्रोर पीपल बजट पेश करते हुए स्टार्ट अप में सभी श्रेणी के निवेशिकों के लिए एंजिल कर याने इंजल टाक्स समाप्त करने की घोशना की गई है साथी मोबाइल फोन और सोने पर सीमा शुल्क में कटवती की गई है और पूंजिगत लाबकर को सरल बनाया गया है प्रणमी श्रेणी करके लिए प्रणाइब करते हैं वित्यमंद्री ने बजट पेश करते हुए कहा कि हमारी सरकान आंद्रप्रदेश पूर्गठ अनधिनियम में की गई प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए प्रयास किये हैं उन्होंने कहा कि राजी की पूर्जी के आवशकता को समझते हुए हम बहुपक्षे जेंसियों के माध्यम से विशेश वित्तिय साहता की सुविधाप्रदान करेंगे चालू वित्वश दोहजार चौबीस पचीस में भविश्य के वर्शों में अत्रिक्त राशी के साथ 15,000 करोड रुपे की विवस्था की जाएगी Andhra Pradesh Reorganization Act Our government has made concerted efforts to fulfill the commitments in Andhra Pradesh Reorganization Act Recognizing the state's need for the capital Recognizing the state's need for a capital We will facilitate special financial support through multilateral development agencies In the current financial year, 15,000 क्रोड रुपेस will be arranged with additional amounts in future years प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ये बजट समाज के हर वर्ग को शक्ती देने वाला बजट है ये देश के गाउं, गरीब, किसानों को समरिदी के रहा पर ले जाने वाला बजट है उन्होंने कहा कि हर शहर, हर गाउं, हर घर entrepreneur बनाना है इसे उदेश से बिना guarantee के मुद्रा लोन के लिमिट को 10 लाग से बढ़ाकर 20 लाग रुपे किया गया है हमें हर शहर, हर गाउं, हर गर, एंटरप्रिनर्स बनाना है इसी उदेश से बिना guarantee के मुद्रा लोन की लिमिट को 10 लाग से बढ़ाकर 20 लाग रुपे किया गया है इससे छोटे कारवारियों, विशेश रुप से महलाओं, दलीत, पिछडे, आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कहा कि हम सब लोग मिलकर भारत को global manufacturing hub बनाएंगे देश का MSME सेक्टर मद्यमबर्ग से जुड़ा हुआ है एक प्रकार से MSME सेक्टर की ओनर सिप मद्यमबर गही है और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से जादा रोजगार मिलता है छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है इस बजेट में MSME के लिए Ease of Credit बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है manufacturing और exports ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है प्रधानमंत्री ने कहा कि बजेट में सरकार ने Employment Linked Incentive Scheme की घोशना की है जिससे देश में करोडो नए रोजगार बनेंगे रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्वा अवसरवड ये हमारी सरकार की पहचान रही है आज का बजेट इसे और सुद्रुड करता है देश और दुनिया ने P.L.I. स्कीम की सफलता देखी है अब इस बजेट में सरकार ने Employment Link Incentive Scheme की गोशना की है इससे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे इस योजना के तहत जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तन्खवा हमारी सरकार देगी Skill Development और उच्च सिख्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाउं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कमपनियों में काम करेंगे उपराश्रुपती और राज्यसभा के सभापती जगदीब धनकर ने मंगलबार को सांसदों और सदन के फ्लोर निताओं से आगरे किया है कुनी वो नियम 266 के तहट उनके द्वारा देनिक आधार पर पेश किये जाने वाले नोटिस का आत्मनिरिक्षन करें इस आदत को प्रावधान का अंधा धुन उप्योग उन्होंने करार दिया सदन की काई शुरू होते ही सभापती को सूचित दिया कि उन्हें नियम 266 के तहट पांच नोटिस में ले हैं लेकिन इन्हें अस्विकार कर दिया गया है उन्होंने कहा कि नियम 266 का इतना उधारता पूर्वा कुप्योग हमारे लिए अच्छा नहीं है साथ ही उन्होंने कहा कि मैं सदस्यों और सदन के नेताओं से आगरे करता हूँ कि वो नियम 266 के तहट प्रावधानों का प्रते दिन अंधादोन उप्योग करने पर गंभीता से चिंतन करे साथ ही इसे लेकर आत्मेन इरिक्षन की भी ज़रूरत है स्रावधार गोस्ष श्री साकि गोकले श्रीमौमादी नधिमुलहक, मेंबस आप सोड़ की इसक्षिक अज़ एके इसक्षिक एन उसे एक उसे हैं, श्रीमती सुषमिता देव अप्र वियुट में अप्रोन अज़िए अज़िए थे ज़्युट हैं, 2428 the kanad and the budget of unionality of Jamaa and Kashmir 2024 25 which is the constitutional requirement in terms of article 112 of the Constitution of India. I fail to comprehend what these members want to dispense. Do we not want these papers to be laid on the table of Rajasabha ? इल्बरेक लिब लफ्ट सम् लिबल यह जानोग्यास श्याज टौस्ट व में ऑ्र को Zealand बीकॠर लोस्टосьवे ब paragraph ऴें एक लेकृ यह स्टेवें हूं थ varit pissारे इंड परीपडिया एक पस्ता बात मैं लच्पिन आपडीट मैं टंप करे बदीकि岌र्डी पात लेज़ धिए रूहब सिरिप्लम के रूफ इस टोन मेंन रपनेता होन प्रव押िजोगन से नियूर थैली एर बदेखेख विन आपिदियंग हाuição these notices do not conform to the directives imparted by the chair in this behalf the same I cannot proceed myself to accept I am सबह दक्ष उंबिला ने उम्मीद जताए कि डॉक्टर आक्सन की यात्रा से दोनों देशों के बीच दुई पक्षे संबंद और मजबूत होंगे। मानिया डाक्टर तुलिया एक्सन का स्वागत करते हुए अत्यान प्रसंता हो रही है। दोजार चोईस को भारत पोची उन्होंने 21 जुलाई दोजार चोईस को आगरा का ब्रह्मन किया और इस समय वह विशेश बॉक्स में आसिन है। हम भारत में उनके सुकद और सपल प्रवास की कामना करते हैं। हम अंतर संसिय संकी प्रसिडेंट के रूप में उनकी भूमिका के लिए सपलता की भी कामना करते हैं। उनके माद्यम से हम तंजानिया गनराज की संसत के सदश्यों, तंजानिया की सरकार, तरह वहां की मित्वर जनता को बधाई और शुब कामनाये देते हैं। कुछ और हैं हबरी, नीट यूजी परिक्षा को लेकर मंगलवार को सुप्रीम कोट का बड़ा फैसला आया। कोट का कहना है कि परिक्षा में कोई प्रणाली गत उलंगन नहीं हुआ, इसलिए इसके दोबारा परिक्षा नहीं होगी। सुप्रीम कोट ने नीट यूजी 2024 को रद्ध करने की मांग को ये कहते हुए खरिच किया है कि मौजूदा स्तर पर रिकॉर्ड पर पर परियाप्त सामगरी का अभाव है, जिससे ये निशकर्ष निकाला जा सके कि परिक्षा का परिक्षा का परिणाम दूशित है। और इसे के साथ फिलाल सुप्रभात में इतना ही, अपना अच्छी से ख्याल रखी और मुझे दीजिये जाज़त, नमस्कार।